नमस्कार दोस्तों, मैंसल्फ डॉक्टर आनन्द और मैं आप सभी लोग का बहुत-बहुत सौगत करता हूँ अपने इस नई वीडियो में दोस्तों जाम बात करने वाले हैं पल्स ओक्समीटर और कोरोना वायरस के रिलेशन में आपने इसके पहले मेरी पल्स ओक्समीटर के ऊपर एक वीडियो देखी थी जहां पर मैंने पूरी तरीके से बताया था कि पल्स ओक्समीटर क्या होता है अगर आपने नहीं देखिए तो मैं i button पर link दे रहा हूँ वहाँ पर जाकर आप इस video को देख सकते हैं description में भी link हो उस video की वहाँ पर आप देख सकते हैं पर यहाँ पर आधर हम बात करने वाले हैं इस pulse oximeter की coronavirus के बीच में relationship की यानि की coronavirus के जून सलाय पूरा हम लोग बहुत दिन से करीबन अल्मोस्ट टू मन्स से लॉकडाउन में हैं और उसके बाद कोरोना वारिस का प्रकोप बढ़ता ही आ रहा है तो यहां पर एक छोटा सा बहुत सा अक्सिमेटर क्या काम करता है क्या यह कोरोना को पकड़ लेता है लेकल से दिटेक्ट करता है यह कोरना आपके बाडी में है कि नहीए पिसनेकाय देता है इस वीडियो में हम जानेंगे तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं दो दोशस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप मारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे इस वीडियो के नीचे जाए वहाँ पर एक रेट कलर का बटन उसे टैब करकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और उसके बगल में ए सब्सक्राइब करेंगे पल्स ओक्सिमेटर और कोरुना वायरास के बीच पर रिलेशेंशिप की आपने देखा होगा हॉस्पिटल में जो भी फोटेस देख रहे हैं नीज चैनल पर वहाँ पर जो आईसीव में पेशेंट है जो वेंटिलेटर पर पेशेंट है उस पर एक जो इतनी बड़ी मशीन लगी होगी है वो सारा काम क्या एक छोटा पल्स ओक्सिमेटर कर सकता है जी हाँ बिलकुल कर सकता है Statistics और रिसेर्च में पाया गया है कि जिन लोगों के पास पल्स ओक्सिमेटर है वो पल्स ओक्सिमेटर का यूज करके अपने आपको चेक करते हैं regular चेक करते हैं, आप भी चेक कर सकते हैं, इससे होगा क्या, जब भी आप पॉल्स ऑक्सिमेटर अपने फिंगर टिप पे लगाएंगे, तो वहाँ पर एक रिडिंग देगा, कि आपकी बॉडी में ऑक्सिजन किता है, नॉर्मली मैंने पिछली वीडियो में बताया था, कि 95-100 क की बीच होना चाहिए, थोगासा काम आता है, तो 90 तक हम कंसीडर कर सकते हैं, 90 से नीचे किसी भी कीमत पर कंसीडर नहीं कर सकते हैं, तो अगर आपको किसी भी तरीगे के सिम्टम्स आ रहा है, सर्दी, खासी, जुकाम, बुखार, सांस देने में दिक्कत हो रही है, फीवर ह हो रहा है, तो यहाँ पर आप पर्स ऑक्सिमिटर का यूज करिए, अपने फिंगर टिक पे लगाईए, पांस से देस सेकंड उसे रहने दीजिए, और वहाँ पर फिर रीडिंग आएगी, कि आपके अंदर, आपके बलड में, आपके बलड में, ऑक्सियन की मातरा कितनी है, आपको वो नोट करना है, फिर आप कितनी बार सांस ले रहे हैं, यानि कि आपका रेस्पाइटी रीट कितना है, अल्मोस्ट एक मिनट में हम 15-16 बार सांस ले लगते हैं, तो वहाँ पर वो भी डिटिक होता है, वो भी बताता है, इसके साथ साथ आपकी हर्ट बीट कितनी ह बार धाला करा है एक मिनिट में वैसे हम 72 मानते हैं प्लस मानस 5 तो 10 आप मान सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं बट इससे कम या जादा हुआ तो आप जा सकते हैं इसका एक फाइदा ये भी है कि अगर आपके घर में पल्स ऑक्सिमेटर रहता है तो आप नॉर्मली अपना बाइब नॉर्मल करो होगी है या किसी भी सिम्टम्स के डर के अपको और आपको पैनिक नहीं होंगी आपनी देखा क्योंकि coronavirus सबसे पहले आपका respirator track पर ही effect करता है तो जैसे आपने check कर लिया आपके report normal है आपको डरनी की जोगत नहीं आपको panic करनी की जोगत नहीं और आपको hospital जानी की भी जोगत नहीं है बहुत सारे doctors ये prescribe कर रहे हैं ये suggest कर अपने patients को कि आप जैसे अपना kit रखा है अपने घर पर जिसमें आपकी बहुत सारे medicines होती है homeopathic medicines, allopathic medicines, emergency pills है आपकी bandages है आपकी क्रीम है, antiseptic cream वगर आप रखते हैं डेटर लगते हैं जहां पर आप एक और device रखिए जिसे हम pulse oximeter कहते हैं अगर हर घर में pulse oximeter रहेगा तो यह आपकी बुज़रुगों के काम आएगा यानि कि जो हम लोग के 60-70 age से जादा के जो बुज़रुग आप उनकी monitoring कर सकते हैं regularly ऐसा जोड़ी नहीं कि सर्फ Corona में ही करें किसी भी disease में कर सकते हैं इसके साथ साथ जिनको respiratory tract की इसके डिजीज है जैसे कि अस्तमा हुई है pneumonia है TV का patient हो चुका है TV क्यों हो चुकी उसके बाद आप उसका भी pulse oximeter कर सकते हैं इसके साथ साथ जो हमारे छोटे बच्चे हैं जो भी newborn child है उन पर भी बहुत अच्छा work करता है आप भी pulse oximeter लगा के छोड़ दीजिए आपको पुरी यांकाई रही है कि बच्चे को सांस देने में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है बॉडी में oxygen की मत्रत तो फ्रॉपर है तो ये सारी चीड एक छोटा साथ pulse oximeter कर देगा आपके लिए तो ना आपको कोरोना से घबडाने की जोगत है और आपको किसी भी चीज से किसी भी और डीजिजिज से जो respiratory tract पर infection करती है जो आपके सांस देने में दिक्कत पहला कर रहे है उन सबी डीजिजिजिज से आपको डरने की जोगत है जब तक कि आपके पास pulse oximeter है वीडियो में description में link दिया था जहां से लोग नहीं खरीद पा रहे है मैं फिर सा समझाना चाहूँगा इस वीडियो की नीचे जाए वहाँ पर detail में मैंने text में यानि के लिखावट करके link दिया है आप वहाँ से जो best है जो best आपको pulse oximeter मिलते हैं वहाँ से आप buy कर सकते हैं pulse oximeter हम अपनी क्लिक से नहीं भेजते हैं pulse oximeter आप Amazon या Flipkart से खरीजते हैं तो वहाँ पर जाके जो surgical instrument भेजते हैं वहाँ से आप online खरीज सकते हैं link मेंने दी याप वहाँ से आराम से easily खरीज सकते हैं आप cash on delivery करें या प्रिपेट करें जैसे आप पहले payment करके आप खरीज सकते हैं तो उमीद करता हूँ मुझे कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई तो प्रीज वीडियो को लाइक करिए वीडियो को शेयर करिए ताकि बाकी लोग भी जागरुक बने और कम से कम हर एक घर में एक pulse oximeter होना जरूरी है इस बात को भी आप consider करिए इस बात को भी आगे फैलाईए चनल पे नए हैं तो प्रीज चनल को subscribe करिए बेला को अंदर वाइए ताकि अगली बार जब भी हमको एक वीडियो लेकर आए तो उसकी notification आपके पास सबसे पहले पहुच जाए तो मैं Dr. Anand मिलता हूँ आप से इसी तरीके की अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जै भारत